Barents सागर में रूस का एडमिरल Gorshkov warship और एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद है। आसमान में रूस के Sukhoi 24M bomber mock target पर मिसाइलें बरसा रहे हैं। Tu-22M3 long range supersonic bombers बमों की बारिश कर रहे हैं। Tu-22M3 के साथ MiG-31BM long range supersonic fighter भी युद्ध अभ्यास में लगे हुए हैं। IL-78 विमान से मिड एयर रिफ्यूलिंग की प्रैक्टिस भी जारी है।
बैरेंट्स सागर में रूस ने विनाशक मिशन छेड़ दिया है। दुश्मन की ताकत तोलने के बाद रूस की नॉर्दर्न फ्लीट दुश्मन के जहाजों के मॉक टारगेट बनाकर उन पर निशाना साध रही है। रूस ने खास मकसद से बैरेंट्स सागर में एक्सरसाइज शुरू की है। बैरेंट्स सागर में उड़ान भर रहे रूस के न्यूक्लियर बॉम्बर और फाइटर जेट्स बैरेंट्स के तटीय देशों को टारगेट करने का प्लान बना रहे हैं। यहां से रूस स्वीडन, नॉर्वे और फिनलैंड जैसे देशों पर सीधा न्यूक्लियर हमला कर सकता है। पुतिन के मिशन से साफ है कि उनका पहला टारगेट यूरोप के यही देश बन सकते हैं। रूसी मीडिया में पुतिन के इस प्लान के बारे में चर्चा की जा रही है। क्रेमलिन के नजदीकी पत्रकार व्लादिमीर सोलोवियोव ने कहा है कि अब मदर रशिया प्लान शुरू हो चुका है। बैरेंट्स सागर में नॉर्दर्न फ्लीट को युद्धाभ्यास के लिए उतार दिया गया है, तो पैसिफिक सागर में भी रूस की सेना युद्ध के लिए तैयार है।
रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने पैसिफिक नेवल फ्लीट को स्पेशल अलर्ट पर रखा है।
पैसिफिक के साथ साथ आर्कटिक में भी रूस ने नेवल तैनाती पूरी कर ली है।
पुतिन ने आर्कटिक में अपने न्यूक्लियर वेपन तैनात कर दिए हैं। आर्कटिक सागर में रूस का सबसे बड़ा बेस है कोला न्यूक्लियर बेस। ये बेस फिनलैंड और नॉर्वे के बहुत नजदीक है। यहां से भी यूरोप पर बड़े हमले की आशंका बढ़ गई है। पुतिन अपने ऑपरेशन मदर रशिया को पूरा करने का मिशन समंदर से ही शुरू कर सकते हैं। रूस ने आर्कटिक, बैरेंट्स और पैसिफिक तीन मोर्चों पर तैनाती कर दी है। आर्कटिक के कोला न्यूक्लियर बेस पर सबसे विनाशक वेपन तैनात कर दिए गए हैं। रूस के कोला न्यूक्लियर बेस पर उसके सबसे अहम हथियार यानी न्यूक्लियर सबमरीन तैनात है। इस बेस पर under water nuclear drone Poseidon तैनात है। वॉरशिप से फायर होने वाली न्यूक्लियर मिसाइल जिरकॉन यहां पर है। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल सरमत और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यार्स भी इसी बेस पर है। हाइपरसोनिक मिसाइल किंजल भी इसी बेस पर रखी गई है। पुतिन ने तीन मोर्चों पर न्यूक्लियर हथियारों की तैनाती तो कर दी है, लेकिन उनके मदर रशिया ऑपरेशन में सबसे बड़ी बाधा है अमेरिका। पुतिन ने अमेरिका से निपटने का बंदोबस्त भी कर लिया है। आर्कटिक सर्कल में ही अमेरिका के नजदीक पुतिन ने एक ऐसा हथियार तैनात कर दिया है जिसे बाइडन भी नहीं रोक सकते।
रूस ने आर्कटिक के रैंगल आइलैंड पर हाइपरसोनिक मिसाइल तैनात कर दी है। यहां से अलास्का की दूरी महज 500 किलोमीटर है और कनाडा की दूरी महज 2000 किलोमीटर। बेरिंग सागर के चुकची क्षेत्र में रैंगल आइलैंड से मिसाइल दागी गई तो मिनटों में अलास्का और कनाडा को तबाह कर सकती है। रूस बैरेंट्स में युद्धाभ्यास कर रहा है। आर्कटिक में न्यूक्लियर और हाइपरसोनिक मिसाइलें तैनात कर दी गई हैं। पैसिफिक फ्लीट को युद्ध के लिए तैयार रहने के आदेश दे दिए गए हैं और यार्स मिसाइल का टेस्ट पूरा हो चुका है। यानी हर मोर्चे पर पुतिन ने विध्वंसक तैयारी पूरी कर ली है। मदर रशिया ऑपरेशन कभी भी शुरू हो सकता है और अगर ऐसा हुआ तो अमेरिका और रूस के बीच सीधा युद्ध भी छिड़ना तय है। Bureau report, TV9 Bharatvarsh.